हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका गेट इट क्लियर चैनल पर। देखो दोस्तों, इस वीडियो में हम जे I T आठ सौ सत्रह की latest Update के बारे में जानेंगे, जो कैंडिडेट्स को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर ज़रूर देखें, ठीक है गाइस। देखो दोस्तों, जो भी मैं आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगी, कुछ उसका सोर्स जो है वो मैंने टेलीफोनिकली उनसे बात करके वो चीज़ें पूछी हैं। एंड गाइस, मैं यहाँ पर सबसे पहले बोलूँ कि आपका जो डीवी का जो शेड्यूल है अभी तक नहीं प्रिपेयर हुआ है। अभी शेड्यूल वो प्रिपेयर करेंगे, उसके बाद शेड्यूल डलेगा, ठीक है गाइस। तो ऐसा भी हो सकता है कि शेड्यूल आपका नेक्स्ट वीक तक डले। एंड गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा ये था कि जैसे आपको पता है कि पोस्ट आपकी रिड्यूस हुई है, जब आपका टाइपिंग का रिजल्ट आया था तो उस टाइम उन्होंने मेंशन किया हुआ था। एंड दोस्तों, मैंने बोला कि मैम आपने ये तो बता दिया कि पोस्ट रिड्यूस हुई है, बट आपने उसके बाद कोई कॉरिजेंडम आपका नहीं आया है कि आपके कौन-कौन से अवेलेबल की पोस्ट, डिपार्टमेंट की पोस्टें वहाँ से गई हैं और कौन-कौन से डिपार्टमेंट्स अवेलेबल हैं आपके, जिनके ऊपर आपका जो है वो नेक्स्ट प्रोसेस होगा। तो गाइज, उन्होंने उनका आंसर ये था कि जिस दिन आपकी डीवी होगी उस दिन ही आपको बताया जाएगा और 10-15 मिनट के अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, वो डिपार्टमेंट भरने पड़ेंगे। गाइज, ये वाला आंसर जो था उनका बिल्कुल भी सेटिस्फैक्ट्री नहीं था, क्योंकि 40 प्लस डिपार्टमेंट रिमेनिंग आपके ऐसे हैं और आपको नहीं पता होता कि कौन से डिपार्टमेंट में प्रमोशन चैनल कैसा है, आपको कौन सा डिपार्टमेंट अच्छा है, कौन से डिपार्टमेंट में आपके ग्रोथ के चांसेस ज़्यादा हैं। तो गाइज, मेरी यही उनसे डिमांड थी कि आप क्या करें, जल्द से जल्द जो अवेलेबल डिपार्टमेंट है इस पोस्ट कोड में बचे हुए उनकी लिस्ट हमें जारी कर दें, ताकि हम अपने आप को प्रिपेयर रखें कि एट द एंड हमें जो डिपार्टमेंट भरने होंगे वो हम घर से ही तैयार करके जाएँ लिस्ट और वहाँ पर सिर्फ अब फिलअप का काम करें, ठीक है guys. And guys, next question यही है कि जब आपको प्रेफरेंस के बारे में ही पता नहीं होगा कि हाँ डिपार्टमेंट में कौन-कौन से अवेलेबल हैं, तो आप कैसे अपना वहाँ पर चीज़ों को फिलअप करेंगे। दोस्तों, अगर गाइस डिपार्टमेंट की जानकारी नहीं होगी तो आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होगा कि कौन सा डिपार्टमेंट आपके लिए रेलेवेंट है कौन सा नहीं। देखो गाइस, कई लोगों के रिटर्न में बहुत अच्छे मार्क्स हैं बट वो डिपार्टमेंट नहीं अच्छे से फिलअप कर पाते हैं और फिर वैसे डिपार्टमेंट में फंस जाते हैं, जिसके लिए उनको फिर बाद में बहुत पछताना पड़ता है गाइस। तो इससे अच्छा है कि आप पहले ही अपने आप को तैयार रखें और जो जो रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए होगी आप कमीशन से ज़रूर मांगें। एंड गाइज, यहाँ पर मैं पाँच सौ छप्पन के एक्सपीरियंस के बेसिस के ऊपर आपको बोलती हूँ कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि जो घर से तैयारी करके नहीं आते हैं कि कौन-कौन सी प्रेफरेंस उनको भरनी है, और वो फाइनली क्या करते हैं, वहाँ पर चीटिंग करते हैं। वो साथ वाले का ले लेंगे प्रेफरेंस फॉर्म और वहाँ से चीटिंग करना शुरू कर देंगे, क्योंकि गाइज डिपार्टमेंट ही इतने ज़्यादा होते हैं कि उतना सोचने का टाइम ही नहीं मिलता है उस टाइम पर। तो गाइस, मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप क्या करें, कमीशन को फैक्स करें या फ़ोन करें या, या इंक्वायरी जो भी इनका नंबर है उन पे कांटेक्ट करें और इनको आप बोलें कि आप जो अवेलेबल डिपार्टमेंट हैं उनका जल्दी से जल्दी जो भी है इनकी जानकारी हमें प्रोवाइड करवाएँ, ताकि हम अपने आप को तैयार करें। क्योंकि गाइस कभी-कभी आपको पता होता है कि कौन-कौन से डिपार्टमेंट में क्या हिसाब किताब है, उसकी जानकारी लेना बड़ा ज़रूरी होता है, चाहे आप अपने बड़ों से पूछें, आस पड़ोस में पूछें, ठीक है गाइस। तो उसके बेसिस के ऊपर ही आप अपनी प्रेफरेंस जो है वहाँ पर सेलेक्ट करें, क्योंकि अगर आप किसी ऐसे डिपार्टमेंट में फंस जाएँ दोस्तों तो फिर आगे बहुत बड़ी दिक्कत वहाँ पर हो जाती है, ठीक है गाइस। तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करती हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा आप फ़ोन करके उनको ये जो आपके अवेलेबल डिपार्टमेंट बचे हैं 817 में, उनकी लिस्ट उनको जल्दी डालने को बोलें, ताकि आप जो हैं जल्दी से जल्दी अपने जो भी प्रेफरेंस आपने भरनी है उसके लिए आप अगली कार्रवाई कर सकें, ठीक है गाइस। तो दोस्तों यहाँ पर मेरा यही था इस वीडियो को बनाने का पर्पज़ आपके लिए। अगर आपको मेरी वीडियो सच में ही अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो गेट इट क्लियर चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, have a good day and all the best.